नमस्ते, मैं Alka Thakur हूं और आप सभी का Alka Medical Classes में स्वागत है। तो आज हम बात करने वाले हैं कि belly fat को आप कैसे बर्न करेंगे, belly fat को आप कैसे बर्न करेंगे। देखिए, अगर हम फीमेल की बात करें तो फीमेल में क्या होता है कि आपके यहाँ के आसपास का पोर्शन जो है वो काफ़ी ज़्यादा मोटा होता है, फैटी होता है। थाई के आसपास आपको वजन काफ़ी ज़्यादा होगा। मेल की बात करें तो मेल का जो तोंद है वो काफ़ी निकला हुआ रहता है, लेकिन थाई पे जो फैट है वो कम होता है फीमेल के अकॉर्डिंग। अब ये डिसाइड कब हम करते हैं, कभी-कभी ऐसा होता है कि आपके बॉडी के पोस्चर या फिर बॉडी के, अ, आपकी जो भी, अ, स्ट्रक्चर है उसके अकॉर्डिंग भी ये चीज़ें डिपेंड करती है। आपका लाइफस्टाइल क्या है, आप क्या खाते हो, आप क्या पीते हो, इन सब चीज़ों पे भी डिपेंड करता है। तो आप क्या करेंगे, सुबह-सुबह जब आप उठते हो तो आपको क्या करना है जिससे आपका चर्बी कम होने लगे, पहले ही दिन से आपके बॉडी में फिर फर्क महसूस आपको होने लगे। सबसे पहले आप जब उठते हैं तो आपको क्या करना है, आपको पीना है हल्का सा गर्म पानी, जिसको हम क्या बोलते हैं, जिसको हम बोलते हैं ल्यूक वार्म वाटर, मतलब हल्का सा गर्म पानी जो पीने में आपको गो गुनगुना लगे, ठीक है। उसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, आप जीरे का पानी भी पी सकते हो। जीरे का पानी में क्या होता है, आप जीरे के पानी को अगर हम देखें, जीरा का पानी आपके बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। अगर एक्ने की समस्या है, आपको बहुत ज़्यादा फेस पे पिंपल्स आते हैं, एक्ने होता है, या फिर आपको दिमाग को तेज करना है, कोई चीज़ें आप भूल जाते हो, आपको याद नहीं रहता है, पढ़ाई में बहुत ज़्यादा आपको मुश्किलें आती है, तो जीरे का पानी आपको पीना है, ये आपकी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। आप सुबह सुबह नींबू पानी पी सकते हो। जीरे के पानी में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, मैग्नीशियम है, कैल्शियम है, कॉपर है। जीरा हमारे बॉडी के लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। कल हमने अनाउंसमेंट किया था कि हाँ, आ, कि आपका दो सीरीज आया है, जो नॉन मेडिकल है या फिर मेडिकल है, आप दोनों में से कोई भी आप ले सकते हैं। लाइव क्लासेस आपके स्टार्ट होंगे एक महीना बाद 21 जुलाई से, और आप जा करके Alka Medical Classes ऐप को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। उसको इंस्टॉल करने के बाद रजिस्टर कैसे करना है मैंने आपको कल बता दिया है। डू यू नो सीरीज सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? आपके घर में बच्चा है, ठीक है, अगर वो जन्म लेता है उसके प्राइवेट पार्ट में क्या दिक्कत हो सकती है, आपके प्राइवेट पार्ट में क्या दिक्कत होता है। कभी-कभी लोगों को समझ में नहीं आता कि उनके पोस्चर में, उनके जो भी ऑर्गन है उनमें क्या दिक्कत है। स्पर्म आ रहा है तो स्पर्म में गड़बड़ी कैसे हो रही है, बांझपन का शिकार आप कैसे हो रहे हो, आपकी पत्नी प्रेग्नेंट कैसे नहीं हो पा रही है, आपको अगर टेस्टीज में दर्द है तो वो कैसे दर्द है, ये सब चीज़ों के बारे में मैंने वहां पे बताया है और आप जा करके ले सकते हो। वहां पे आपको जा करके इनरोल करना है और आप लेंगे, या फिर कोई भी डाउट होता है तो जो भी नंबर दिया गया है आप उस पर कॉल कर सकते हो। चलिए अब हम वापस आते हैं टॉपिक की तरफ। जीरे का पानी हमें क्यों पीना चाहिए? क्योंकि इसमें एंटीऑक्सीडेंट है, कॉपर है, मैग्नीशियम है, जैसा कि मैंने आपको बता दिया है। सुबह सुबह आप नींबू पानी भी पी सकते हो, लेकिन ये ध्यान रखना है कि बहुत से लोगों को नींबू पानी सूट नहीं करता है, तो आपका जैसा बॉडी है उसके अकॉर्डिंग आपको पीना है। नींबू पानी में, नींबू में विटामिन सी होता है और साथ में जो पानी हल्का सा जब हम गुनगुना करते हैं तो वो आपके पेट के लिए, आपके आंत के लिए अच्छा है, आपके आंतों की सफाई के लिए बहुत ही ज्यादा अच्छा है।
ठीक है, तो आपको इसको पीना है। अब आपके बॉडी में अगर पानी सुबह सुबह जाएगा तो ठंडा पानी आपको कोशिश करना है कि फ्रिज वाला आप ना पियो, इससे आपके वजन में कोई भी इधर से उधर वजन नहीं होगा, आपका जो डाइजेशन प्रॉब्लम है वो फिर बना का बना ही रह जाएगा। जब आप गुनगुना पानी को पीते हो, नॉर्मल भी अगर आप पीते हैं तो आपकी बॉडी में एक चीज़ अच्छी होती है कि सुबह सुबह आपका डाइजेशन सिस्टम ठीक हो जाता है। पानी पीने की वजह से हमारा जो आंत है वो फिर साफ होता है और आप अच्छे से मल को पास कर पाते हो, कॉन्स्टिपेशन आपको नहीं होता है। ये आपको ध्यान रखना है, आपको हरी साग सब्जियां खानी है। साथ में आपको ये भी ध्यान रखना है कि रेटिना के लिए, हमारी आंखों के लिए, अब आंखों में एक दिक्कत होती है, क्या दिक्कत होता है? मैक्यूलर डिजेनरेशन होता है। क्या होता है भैया? मैक्यूलर डिजेनरेशन, मैक्यूलर डिजेनरेशन, ये क्या होता है? ये आपकी आंखों में रेटिना में फिर दिक्कत होती है तो आपको आंखों से दिखना कम हो जाता है। जब भी आप डायबिटीज के शिकार होंगे, हाई ब्लड प्रेशर के शिकार हैं, तो आप ये नोटिस करते होंगे या तो आपका तोंद बहुत ज़्यादा निकला हुआ है और पैर बहुत ज़्यादा सूखे हुए हैं, मतलब पैरों में मसल्स नहीं है, मसल्स कम होते जा रहे हैं, पैरों में आपके दर्द रहता है। हाई ब्लड प्रेशर के लोगों को भी यही दिक्कत है। अगर आप बहुत ज़्यादा मीठा खाते हो तो भी आपको ये दिक्कत हो सकता है। तो मीठा आपको नहीं खाना है, इसके जगह पे आपको क्या खाना है? इसके जगह पर आपको खाना है गुड़ या फिर शहद, लेकिन वो भी लिमिट अमाउंट में। अब आपको एक चीज का ध्यान रखना है कि वजन कम कर रहे हैं लेकिन भरपूर मात्रा में आप केला खा रहे हो। केला बॉडी के लिए बहुत अच्छा है, लेकिन जब हम वजन को कम करते हैं तो हम क्या करेंगे, हम केले की मात्रा को कम कर देंगे, हम इसको कम खाएंगे। इसमें आयरन है, इसमें बहुत सारी चीजें हैं, पोटेशियम है, मैग्नीशियम है, कैल्शियम है, बहुत सारी चीजें हैं, इसमें फाइबर भी होते हैं। तो केला की मात्रा को हम कम कर देंगे और अपने डाइट में प्रोटीन की मात्रा को हम बढ़ा देंगे। जब भी आप वजन कम करो, एक बात का आप गांठ बांध लो कि आपको प्रोटीन की मात्रा को उस टाइम में बढ़ा देना है और साथ में पानी भी पीना, यानी कि वाटर भी बहुत अच्छे अमाउंट में पीना है। प्रोटीन आप लेंगे और पानी आप नहीं पियेंगे तो आपका मसल्स बनेगा ही नहीं। इसीलिए जब भी आप प्रोटीन ले और पानी पीते हैं तो आपका मसल्स अच्छे से बनेगा और साथ में आपकी बॉडी में हेल्दी फैट्स होंगे। फैट्स होना भी इंपॉर्टेंट है। तो फैट में आपका हेल्दी फैट होगा और आपके बॉडी में एलडीएल फिर कम हो जाएगा। यह है बैड कोलेस्ट्रॉल, ठीक है। अब क्या होता है, गुड कोलेस्ट्रॉल आपकी बॉडी में रहेगा। जब भी बैड कोलेस्ट्रॉल आपकी बॉडी में होता है तो वजन भी बढ़ता है और साथ में आपको कोरोनरी आर्टरी डिजीज भी हो सकता है, हार्ट में आपको दिक्कत भी हो सकता है। तो सुबह सुबह आप यही काम कीजिए कि आपको क्या करना है, जीरा पानी पीना है। आप एक मंथ में नोटिस करेंगे कि आपको चार से पांच किलो वजन कम होता दिख रहा है। आपको लेकिन करना है, आप सुनते हो फिर आप भूल जाते हैं। डेली शाम को छह बजे यूट्यूब पर लेक्चर आते हैं मेरे, और आप में से बहुत से लोग ये बोलते हो कि लेक्चर नहीं आ रहे हैं, लेक्चर डेली आते हैं, ठीक है। कभी-कभी आपको दिखेगा कि गैप हो रहा है, क्लासेस की वजह से, लेकिन लेक्चर आपको डेली शाम में छः बजे देखने को मिलेगा। आपको कोई भी दिक्कत हो, कोई भी जानकारी आपको चाहिए, जो नंबर दिया गया है आप उस पर कॉल कर सकते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है। आप ईमेल भी कर सकते हैं, जो ऑफिशियल ईमेल अभी दिया गया है। एवाकाडो आपको नहीं खाना है, अगर आपका वजन, आपको अगर चाहिए कि वजन नहीं बढ़ाना है तब, वजन बढ़ाना है तो ये चीज़ें बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है। और साथ में कोशिश करना है कि आप व्यायाम करो। जब भी आप व्यायाम करते हो आपकी बॉडी में ऑक्सीजन की अमाउंट ज़्यादा जाती है, तो जब ऑक्सीजन जब बॉडी में ज़्यादा जाएगा तो आपके जो सेल्स है, जो आपकी कोशिका है, वो अच्छे से ग्रो करेंगी, वो अच्छे से काम करेंगी, वो अच्छे से एक तरह से मेच्योर होंगे। तो आपको व्यायाम भी करना है। कभी-कभी ये भी दिक्कत होता है कि आपका वजन कम क्यों नहीं हो रहा है, क्योंकि आप बहुत ही लंबे टाइम तक बैठ करके काम करते हैं, बहुत ही लंबे टाइम तक आप खाने के बाद बैठ जाते हो, खाने के बाद बहुत सारा आप पानी पी लेते हैं, वो भी दिक्कत होता है। खाने के बाद बहुत सारा पानी आपको नहीं पीना है। तो उम्मीद कर रही हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा। कोई भी दिक्कत हो तो आप जा करके टेलीग्राम ग्रुप पे आप सर्च कर सकते हैं, Alka Medical Classes जा करके टेलीग्राम पे आप सर्च कीजिए और उस ग्रुप में आप मैसेज कर सकते हो, मैं वहां पे आपको रिप्लाई दूंगी। जो नंबर दिया गया उस पर आप अपनी प्रॉब्लम को शेयर कर सकते हैं कि क्या दिक्कत आ रही है आपको एप्लीकेशन को डाउनलोड करने में। अगर कोई दिक्कत आता है तो आप मुझे बताओ। आपकी बॉडी का पार्ट्स है, आपको जानना इंपॉर्टेंट है, इसीलिए मैं आपको बोल रही हूँ कि आपके लिए बहुत ही खास तरीके से मैंने उन सभी वीडियोस को बनाया है और आप जा करके देखेंगे और वहाँ पे फ्री वीडियोस भी बहुत सारे हैं, तो आपको बहुत ज़्यादा नॉलेज मिलेंगे और सीखने के लिए कोई उम्र की सीमा नहीं होती, आप कभी भी सीख सकते हो। Thank you so much.